नमस्कार दोस्तों, snake plants को airpurifyingplants माना जाता है। इन प्लांट्स को लगाना बहुत ही आसान होता है। एक भी पौधा जब आप कहीं से ले आते हो तो उसके एक ही पौधे से बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको मेरे गार्डन में लगे हुए snake plant के पौधे दिखाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इन पौधों की कैसे केयर करनी होती है और इनका प्रोपेगेशन कैसे किया जाता है और इन पौधों में वाटरिंग कैसे की जाती है और कितने अंतराल पर आप इन पौधों में पानी डाल सकते हैं और इन पौधों में क्या खाद या फर्टिलाइज़र हमें डालनी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और वन बाय वन सभी बातों को डिस्कस करते हैं। यदि आप इन पौधों को छोटे साइज़ के गमलों में लगाते हैं तो इनका मल्टीप्लिकेशन फास्ट होता है। ये देखिए दोस्तों, आठ इंची साइज़ के गमले में मैंने इसको लगा रखा है और एक ही पौधा लगाया था। एक ही पौधे से देखिए कितने पौधे बन गए हैं। आप इन प्लांट्स को छोटे से छोटे साइज़ के गमलों में भी लगा सकते हैं। आप इनको नीचे ज़मीन में लगाते हैं तो इनका मल्टीप्लिकेशन और भी जल्दी होता है। कुछ पौधे मैंने नीचे ज़मीन में भी लगा रखे हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। जिस प्रकार एलोवेरा प्लांट्स का मल्टीप्लिकेशन होता है उसी प्रकार से ये पौधे मल्टीप्लाई होते हैं। इनकी मेन ब्रांच के साइड से छोटे-छोटे पप्स निकलते रहते हैं और वही बड़े पौधे बन जाते हैं। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए दोस्तों, नीचे ज़मीन में लगे हुए पौधों की भी कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। ये देखिए, इन पौधों को मैंने फ्री में अपने गार्डन में ऐड किया है। मैं इनके दो पौधे लेके आया था और दो पौधों से देखिए कितने पौधे बन गए हैं। यदि आप ये चाहते हैं कि आपके गार्डन के कोई भी snake plant के पौधे ना सूखें तो मेरी बताई गई कुछ बातों को ध्यान में रख लें। पहली सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि आप इस पौधे में कभी भी ओवर वाटरिंग ना करें। ये पौधे ओवर वाटरिंग से सूख जाते हैं। इस गमले में देखिए मैंने snake plant की दूसरी वैरायटी लगा रखी है। इसके पत्तों की लंबाई दो से तीन फीट तक बढ़ जाती है और इसमें येलो स्ट्रिप नहीं है। अब इन पौधों के मल्टीप्लिकेशन की बात की जाए तो इनको मल्टीप्लाई करने के कई तरीके होते हैं। आप इनको डिवाइड करके भी लगा सकते हैं। इनके मेन पौधे के साइड से छोटे-छोटे प्लांट्स निकल जाते हैं, आप उन प्लांट्स को अलग कर सकते हैं। इसके सिंगल पत्ते से कटिंग लगाकर आप बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। एक लंबे पत्ते को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और उन टुकड़ों को मिट्टी में दबा दीजिए। इस प्रकार उनमें रूटिंग शुरू हो जाएगी और बहुत सारे पौधे तैयार हो जाएंगे। इसके पत्तों की कटिंग लगाकर जब हम पौधे तैयार करते हैं तो दो से तीन महीने का समय लग जाता है। मैं अपने इन पौधों को मल्टीप्लाई करने के लिए इनको छोटे-छोटे पौधों को डिवाइड करके एक सिंगल गमले में एक पौधा लगा लेता हूं और दो साल बाद ये पूरा गमला भर जाता है।
अब मैं आपको इस पौधे की तीसरी वैरायटी दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये है snake plant की ड्वार्फ वैरायटी। इसका भी मैंने एक पौधा लगाया था और देखिए ये गमला भी भर गया है। आप इन पौधों की कम केयर कीजिए, कम धूप में इनको रखिए, कम पानी डालिए, कम फर्टिलाइज़र डालिए, तो फिर देखिए इन पौधों की कितनी अच्छी ग्रोथ होती है। जो भी आपको इनकी नई वैरायटी कहीं दिखाई देती है तो इनका एक पौधा ले आएँ और एक ही पौधे से बहुत सारे पौधे बन जाएंगे। मैंने इन पौधों की तीन वैरायटी लगा ली हैं। आप भी इस प्रकार अपने गार्डन में snake plant के पौधे लगाएं। अब इस समय बहुत अधिक सर्दी पड़ रही है। इन पौधों को सर्दी से बचाने के लिए इंडोर शिफ्ट करना पड़ेगा। इस प्रकार इन पौधों की केयर कीजिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।